तेरा नमबर । आपने सुना वगा तेरा नमबर की कहानी क्या है तेरा नमबर के बारे मश्यूर एंभकी नमबर हो क्या आपको पता है बहुत से स्काइग स्कृपष में 13th peeYald कुछ airline में 13th row ही नही नहीं होता है क्योंकि 13 तो रो किसी को मिल रहा है और 13 नमबर मेरा आ गया हाँ अब आजमी पूरी फ्लाइट में बैठा है घब रहा है कि पता नहीं क्या होने वाला है और फ्राइडे तो 13 आ जाए हाँ तो तो बहुत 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 फ्राइडे और 13 मिक्स हो गया तो उसके तालुक से और कहानी है क्या कह रहे हो तेरा नमबर के हाथ में है कुछ हा क्यों नहीं अच्छा बोलो आप लोग बोलो 786 के हाथ में है कि नहीं है नमबर प्लेट में 786 चाहिए फोन नमबर में 786 चाहिए नमबर प्लेट में 786 लगाने में बहुत लोगों का इंटेंशन होता है कि ये शा तो अभी बताइए क्या है, numbers के हाथ में है किसी number के हाथ में कच नहीं कोई जात नहीं, कोई शक्सित नहीं कोई ताकत नहीं कोई color नहीं कोई number नहीं, कुछ दों मुलते हैं किसका मुँ देखा सुबा-सुबा घुरा दिन अच्छा हो गया हाँ या आप पता नहीं किसका मूँ सुबह सुबह देख लिया कि अच पूरा दिन खराब हो गया हाँ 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 अच्छा बुरेगा मालिक कौन है अल्ला है अल्ला के हाथ में साथ कुछ है किसी के चेहरा देखने से दिन खराब होता है नहीं होता, यह कमजोरी हैं इनसान की अगर इनसान यह मानता है ना, यह मान मान की जीता है क्या जी रहा है भाई आजाद करो अपने आपको यह सब कमजोरियों से एक रप से तालुक जोड़ रहो, उसके हाथ में सब कुछ है कितने सरे टेंशन में अब ही जुलचता रहता है कि पता नहीं किसका मुझ देख लिया, कोवा काय काय कर रहा है काली बिली, रास्ता बांड है कितने सारे प्राब्लिम्स लोगों की जिलते हैं धागा बांदे भे और धागा खराब हो रहा है तूट जाएगा तो मेरा क्या हो जाएगा अब तावीज पहना हुआ है अभी बले तावीज वहा रहा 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 है मेरा पता नहीं क्या होने वाला है मेरा मन अल्लक तमीमतन फकद अश्रका जिसने तावीज तमीमा लटकाया उसने शिर्क किया नभी सलिए ने फर्माया जो कोई चीज लटकाता है उसी के सुपूर्ट कर दिया याता है उसका भरोसा होने लगता है नभी सलिए लटका सकते हैं बाकी तावीज लटका है तो शिर्क किया इसमें फर्क नहीं किया कि तावीज लड़का है तो शर्किया यहां यह होता है तो में भाई और में बहने आप सब के सामने एक बेसिक दावत है दावत क्या है अपने अकीदे और इमान में यह चीज़ जिन्दगी भर के लिए बना लो अपने ही नहीं घर वाले बच्चे दो साबावत किसको बतासकते हैं बताओ कि यह कहना कि अच्छा बुरा सिर्फ अल्लह के हात में बनाने वाला भी वही है मालिक भी वही है चलाने वाला भी वही है जिन्दगी, मौद, बिमारी, शिफा, रिस्क, उलाद, सब चीज उसी के हाथ में उसी के ओपर हमारा इमान है, उसी के हाथ में सब कुछ है एक के हाथ में सब कुछ है, बाकी सब मखलूख है, वो खालिक है बागी सब का माली कोई है खिलाने वाला है उसे खाने की कोई जरूरत में उसे नानीम की जरूरत है उसे नाराम की जरूरत है ये पहचानना के किस दाद पर हमने अपने इमान दखाया है